तो यह तस्वीरें आप देख रहे हैं बनारक्स की तस्वीर जहां पर प्रधानमंतरी नरेंद्र मोधी का रोड़ शो आगे बढ़ता हुआ और 11 जगहों पर प्रधानमंतरी के स्वागत की तैयारी की गई है पूरे रोड़ शो के दोरान इस पूरे रास्ते में बीजेपी के कारी करता नेता आम जनता महिला पूरुष सभी प्रधानमंतरी के स्वागत के लिए मौजूद है और प्रधानमंतरी की एक जलक को बेताब दिख रहे हैं सभी जनता का अभिवादन स्विकार करते हुए प्रधानमंतरी लगातार पूरे जोश के साथ आगे बढ़ते हुए और काशी की ये तस्वीर देखिए इससे पहले भी कई बार प्रधानमंत्री बनारस पहुंचे हैं अलग-अलग मौकों पर अगर चुनावी माहौल की बात की जाए तो 2014, 2019 और 2024 का ये रोजशो तस्वीर न्यूस एटिन आपको दिखा रहा है रोजशो की तस्वीर प्रधानम लोग बालकरी में घरों की छटों पर मौझूद है वहां से प्रधानमंत्री को देख रहे हैं उनके उपर फूलों की बारिश कर रहे हैं और जनता का अभिवादन स्विकार करते हुए प्रधानमंत्री का काफिला लगतार बढ़ता हुआ दिखरा है प्रधानमंत्री के आमांकन करेंगे बारार राज्यों के मुख्य मंत्री उनके साथ मौझूद होंगे बीस मंत्री के इंद्रे मंत्री मौझूद होंगे उनके साथ और उत्तर प्रदेश के सभी मंत्री विधायक मौझूद होंगे प्रधानमंत्री के साथ वो एक अलग शक्ती प्रदर्शन और वही भगवा रंग के गुबारों से फूलों से पूरे बनारस को सजाया गया है हमारे सयोगी अलग-लग जगहों से मारे साथ मौजूद है और न्यूज 18 पर लगातार आप ये मेगा कवरेज देख रहे हैं अनुप गुपता का रुक कर लेते हैं जोकी गुदॉलिय चौराही पर मौजूद है और थोड़ी देर में पी-म गुदॉलिय चौराही तक पहुँचेंगे वहाँ पर भी बड़ी संक्या में लोग पी-म का इंतजार कर रहे हैं उनकी एक ज़लक पाने को बेताब है अनुप गुद्दा आपको आवाज मिल रही हमारी जी जी बिलकुल आवाज मिल रही है आपको बताओं कि सभी को यहां इंतजार है परधानमंत्री नरेंद्रमुदी कब यहां पहुँचते हैं हाँ इस तरह से आप देख रहे हैं लगातार अलोंगों की आने का सुंसीला जो है ज़ी है पूर्ण मंत्री नरेंद्रमुदी यहां पहुंचें पूंचें लुघ्साल्टी आपको बतातों कुछ लोग हैं यहां जो चल रहा है कि यहां पहुचने वाने क्या कहेंगे प्रधान मंत्री नरेत्र मोदी के लिए कासी का कितना मत्व है क्योंकि जब विदेशों में विजाते तो वह कासी का नाम देते कि मेरी कासी आप देख सकते कितने उतसा से पूरी कासी अमुड़ी है कमसमी कैस जो है कैस पॉइंट बनी ह हुई है यह हमारा दच्चली प्रधान सबाए नेलकंटिवार जी के नित्रीतु में यह सब सजावाट हुई है और हम सब उनका इंतजार कर रहे हैं भब स्वागत करेंगे आदली प्रधान मंत्री जी का कई सवाल खड़े हुए थे लेकिन आज यह कासी के खोकी रह गया है क्या आपको लगता कि पिछले 10 सालों में काशी में आमुड चूल परिवर्टन हुआ गासी में बहुत काफी परिवर्तन हुआ है जब से उनके चरण कासी में पड़े हैं 2014 से उसके बाद परिवर्तन ही परिवर्तन हुआ है और भव्यकासी सुंगर कासी और निर्मलकासी बना दिया है उन्होंने अगर वो बनारस में आएंगे तो निश्ची दी बड़ा परिवर्तन करके जाएंगे और निश्चीत कासी उनको अबना चुकी है और मेरी कासी भवे कासी का जो संपूर्ण नारा उन्हों दिया है इस बार पुना चार सो पार सीट पाके हम लोग बात चीत आप जारी रखेगा हम आपके बास दोटेंगे सौरब जी पॉलिटिकर अनिलिस्ट हमारे साथ जुड़े हुएं सौरब जी ये तस्वीरे ही काफी कुछ बताती है अगर इस स्पेशली रोड शो की बात करें इसमें एक तरह से लगू भारत की जलक नजर आ रही है मंत्रो चारण हो रहा है डमरो की निनाद है वहाँ पर जिसरे से लोग नित्य कर रहे हैं अलग-अलग संस्ट्रीत की लोग नजर आ रहे हैं तो एक लगू भारत की जलक तो है ही लेकिन ये तस्वीरे काफी कुछ बताती हैं आने वाले चुनावों के मद्देनेजर रिजल्ट्स को लेकर भी सौरब जी कुछ शायद आवाज नहीं पहुंश रही है आस्था करू कर लेते हैं अगर्णाज था ऐसा लग रहा है कि मदद पूरा इलाके से इस तोर पर आज का ये चोथे चरण का चुनाव एक निरडायक चुनाव की स्थिति में आ चुका है और ऐसे में रोडशो बनारस में देखिए काशी धर्म की नगरी है कासी ज्यान की नगरी है कासी विज्यान की नगरी है कासी अध्यात्म की नगरी है और कासी मोक्ष की नगरी है और मोदी जी ने कहा कि मा गंगा ने हमें बुलाया है यह जो नारा उस समय उन्हों ने दिया और 2014, 2019 और 2024 उत्तरुपतर बरावर यहां मत प्रतिशक और जन सहलाब और समर्थन और लोगों का प्यार मोदी के प्रति बढ़ता ही बढ़ता दिख रहा है, इसलिए पूरे पुरवांचल पर इसका असर है, पूरे भारत पर इसका असर है और मोदी करिश्माई व्यक्तित्त हैं इस बात से नकाड़ा नहीं जा सकता है, मोदी इस चीज़ को जानते है कि उनको कब क्या खेलना है अंकारी के साथ हर एक तस्वीरे दिखा रहे हैं, हमारी सयोगी आस्था कौशिपी वहाँ पर मौजून है, आस्था आपके आसपास कैसी तस्वीरे जरा दिखा है, प्रधार मंजूर नरेंद्र मोदी का रोट शो आगे धीरी धीरी बढ़ता नजर आ रहा है, आपके पास का जी, बिल्कुल, विशनात दाम पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ, काशि विशनात मंदिर मेरे पीछे है, और ये सरोजशो का अंतिम पड़ा होगे, जबरदस रोनक यहां पर लगी हुई है, मेरे ठीक पीछे, आप देखेंगी मंच बनाया गया है, वहां से लगातार उसे सजावक की गई है, बीजेपी कारे करता है, जो हातों में कमल का भूल ले करके प्रदान मंतरी मोदी का अंतिजार कर रहे हैं, और साथी काशी के लोकल लोग भी, और एक दिल्चस्क किरदार हमारे बीच में है, ये देखिए, मैं इन ही को ट्रैक कर रही थी, ये संदय प्रदान मंतरी मोदी जी, ये आपकी इच्छा है कि फिर से प्रदान मंतरी बने, इसलिए आपने ये गेटप बनाए पूरा, क्या नाम है आपका, लक्षे डेलिया, लक्षे, लक्षे आपकी क्या एज है, 13, तो यानि आप 7th 8th क्लास में होंगे, तो आप पॉलिटि इसकी जानकारी रखते हैं, देखते हैं, नियूज व्यूज राजनीती देखते हैं कुछ भी, नहीं देखते हैं, लेकिन पीम का गेटप आपने बनाए, पसंद करते हैं पीम को, आपको क्या बात अच्छी लगती हैं कि पस्नालिटी में, या वो जो जो जिस तरा सिस्पी और पहले कैसा था और आप कितनी साफ सफाई हैं, आप मगर एंगी, मुझे लग रहा है, आप भी फैन है, इसलिए आपने बेटे को ये गेटप लिए, ये खुद फैन है, तो बता ही, ये महिलाय क्यो वोट दे प्रदार मंत्री मोदे को, क्योंकि उनके कारण महिलाय सेफ ह पहले से, जो मैं लाए रात को दर्दी भी निकलने के लिए, अब सब निकलने के लिए, अब हम लोग इस समय देखे इतनी विने जैंसरों की लिए नोग भी सेफ़ी निकल दो, इस वज़े से मोदी के आने से बनारस में भी सफाई भी हो गई है, लोग सुधर हैं, पहले से प्रदार मंद्री का इंतिजार कर रहे हैं, इस बीच नितिन का रुक कर लेते हैं मारे सेयूगी मारे साथ मौझूद हैं, नितिन आप बताएं कि इस वक्त आप कहा मौझूद है, क्या वहाल से काफिला गुजर चुका है या पहुचने वाला है? मैं मदन पूरा में मौझूद हूँ और मदन पूरा में अभी कुछ देर में ही काफिला आने वाला है, काफिला की जो सुचना है वो सिवाला इलाके में हैं, आपको बता दे भारी संख्या में लोग यहां पर सड़क पर हैं और अपने नेता के इंतिजार में हैं, इस बीच पुलिस कर्मी जरूर पहुंच गया है और रोट को खाली कराया जा रहा है, निश्ची तोर पे अभी थोड़ी देर में ही प्रदान मंत्री नरेन वोदी का काफिला यहां पहुंचे गा और लोग जो सुबह दो पर सही इंतिजार कर रहे हैं इस रोट को का, वो आपने प्र काम लोगों को जबाब देखें और विजूल को देखें, तो यह साब पता लगता है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, इसाई, धर्म, पंत, जाती से उठकर लोग इस रोट सो को सपोर्ट कर रहे हैं हमारे सेयोगे भी जुड़े हुए हैं, उनका भी रुख कर लेते हैं, अनूप यह जो तस्वीरे नजर आ रही हैं, जैसा कि नितिन भी बता रहे थे कि अलग अलग जाती के अलग अलग समुदा है कि लोग यहां पर सांस्कृति प्रस्तूतिया देने के लिए पहुँचे ह यहां पर मिनी इंडिया की जलक भी नजर आ रहे हैं, जो हम तस्वीरे इस वक देख रहे हैं, और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का यह 5 किलोमेटर का रोड़ शो, 5 सालों का रोड मैप भी तैयार करता है अगर प्रधान के लोगों से अगर आम बात करें, तो देज की राजगीती की दसा और दिशा किस और चल रही है, वो सारी बातें यह लोग बता देते हैं, कई लोग यहां पर मौजूद है, हलाके बीजेपे के ज्यादा मौजूद है, चुके बताने के जानेद्र मोदी का है, यह बताइए कि क्या आपको लगता है कि इस बार के चुनाओं में विपाप्च पीजेपी को चुनाओती दे पा रहा है, उगच पूरी तरह से विवाजित है, और इस बार मोदी जी चार्ट सो पारेंगे करेंगे, और मोदी जी भूतन अभविस्ता, और मोदी ऐसा प् पार्टि, कॉंग्रेस, के चुनाओं कि चेपी को रहा है, बिल्कुल नहीं, और बिल्कुल नहीं, क्योंकि जो विजर लेकर मोदी जी चलते है, वो किसी और की सोच वर्दिक आना ही पहुंच सकती, लिहारा, हारा, महारे, अब की बार, या सोपा, अब की बार, या सोपा, अब को लगता है कि इस बार, वो जीत पाएंगे, बिल्कुल नहीं, और भी ज्यादा अंतर से जो राहुल गांदी हारेंगे, जमानर भी बचता पाना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है, लोने के आपके पास सौरब जी तरुकर नहीं है, वो भारत पे रहा के पाकिस्तान के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी की ये खासियत है, जब वो गुजरात के मुख्य मंतरी थे तब भी, और जब वो देश के प्रधान मंतरी हैं, तब भी आम लोगों के साथ खुद को कनेक्ट कर लेते हैं, चाहे वो जनसभा कर रहे हो, रोड़ शो कर रहे हो, या फिर किसी और कारेक्टर में मौझूद हो वहां मौझूद आम लोगों के साथ उनका connection वो देखने को मिलता है आज के रोडशो में और पिछली बार के रोडशो की बात करें बनारस में आपको कुछ अंतर दिख रहा है इस बार सबका साथ सबका विकास का जो नारा BJP का होता है वो रोड विद्धार्थीओं के बीच में भी बात करते हैं सभी वर्गों से उनका सिधा संबाद होता इसका मतलब है कि मोदी इस बात को समझते हैं कि भारत की नब्स क्या चाहती है भारत की राजनीत में ओचीज क्या है जो उनको सर्वाइवल करे जो उनकी लंबे समय तक काम करने का एक उसर उनको दे सके वही कारण है कि 2014 के नामांकन और रोडशोग बनारस में जबाए थे तो काशी बदल गई और 2019 में उससे ज़्यादा और टोटल 2024 तक आते आते 44 बार इन्होंने अपने कारेकाल में बनारस में आए हैं एक बात दूसरी बात बनारस में विकास के लिए खुद मॉनिटरिंग करना मोदे ने अपने परिस्रम से अपनी मेहनत से ये तो सिद्ध कर दिय और यह दिखा दिया कि ओ अपने न थकते हैं न रुकते हैं और जुकने वाले हैं यानि वो इस बिचार के इस मिजाज के उनकी बेतर की ऐसी तासीर है कि वो जनता से कनेक्ट हो सभी वर्कों से अलग-अलग समुदायों से बात करना सबके लिए मॉनिटरिंग करना काम करना चाहें वो जिस कोविट का पिरियेड हो बनारस की अलग से चिंता किये थे आपको ध्याम में होगा आप सबने नियूज 18 ने उसको खबर भी दिखाई थी और ब्रेक भी किया था सबसे ज़्यादा चिंता की पूरे देश की चिंता किये और दुनिया बर में भी कोविड इं प्रतिनिदी हैं वहां से कनेक्ट होना वहां के लोगों से कनेक्ट होना चोटी-चोटी घटनाएं होती हैं चोटी-चोटी बात होती है हर चीज की मोनिटरिंग करने के लिए और यह बात महां के लोगों को पता भी होगी जिसको लेकर लोगों की भीड एक तरह से हुजुम माँ पर उम्रा होगा लोगों में कुतना उत्सा नज़रा रहा है ये तो आप लगतार बता ही रहे हैं लेकिन ये जो पूझा पार्ट का दौर चलेगा जब प्रधानमंत्री माँ पर पहुंचूंगे जो पलक पावड़ी बिछा कर जनता माँ पर मौझूद है कैसा उनको अन पारें हैं आरी अवाज आप बताई क्या माहूल आप देख रहे हैं वहाँ पर इस रेलिंग के पार लोग देख रहे हैं यह सब इंतजार कर रहे हैं यहां पर इनी से बात करते हैं किसका इंतजार हो रहा है कि मोधी जी का इंतजार हो रहा है किती देर से खड़े हैं यह घंटे से हो गया है तो यहां पर आप देखिए भीड बढ़ती जा रही है मेरे ठीक सामने काशी विशुनात का जो वियाई पी गेट है उसकी एंट्री है जहां से प्रदान मंत्री मोधी का जो पूरा सिरफ आठाठ की नगरी में कुछ हएंटे रहा हूं कि 24 में मोधी जी आएंगे मोधी जी आएंगे लेकर बाबावत पारुर्वास जित जीत जाएंगे मोदी जी आएंगे नमः पार्वती पते हार आर मारे यह बताएए मनारास को गलियों का शेहर है विकान येवल घाटों का हुआ है या गलियों तक भी तक भी तक हुआ है नूप ये जो रोडशो बहुत जादा खास है और यहां पर हम देख रहे हैं कि अलग-अलग कटाउट्स भी लगें प्रधार मंतरी के सौगत को लेकर चाहे प्रधार मंतरी अपने माताजी के पैर छूते हुए नजर आ रहे हों कटाउट्स वो भी लगे हुए हैं अलग-अलग जो विभूतियां हैं वो भी नजर आ रहे हैं कटाउट्स में और मदन पुर जिस तरीके से आहम तोर पर आपने सुना होगा कि जब किसी राज़ीतिक पाटी या किसी बड़े नेताओं की रैली या रोटसों होते हैं, तो वहाँ पर लोगों को पैसे देकर बुलाय जाते हैं, ऐसे आरोप लगाय जाते हैं, तिकि जिस तरीके से हमने आज देखा है, सु लोगों का उत्सा जिस तरह से लोगों का जमावडा यहां लगातार पढ़ता जा रहा है तो इच्छा से लोग यहां पहुच रहे हैं तेकि इसर धर्मी है उसके बावजूत भी लोगों के आने का सिल्सिला हम नहीं रहा है लोग चाहते हैं कि खानमंत्री नरेद्र मोदी की मोदी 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 सु सिर्फ मोदी अपनारस पर इस ऐसते हैं तब हचका समया हैं हर जयतु है हिस्वास्त हो शिक्षा हो रेलवे हो रोड हो हर छे तर में डिपेंस हो हर छेतर में घास हुआ है एक आसी प्वानास में हर गली में काम लगा है हर गली में भीकाश है पुल अरूब करा ये भी पताएं कि गेवी जानकारी मिल रही है कि जो रोडशो है रोडशो के बॉर्डर्स पर हम देखने जो कट आउट्स लगे हुए हैं इसमें पुरानी काशी बनारस और अभी के 5 साल पहले उसके बाद की जो तस्वीरे हैं वो तस्वीरे भी लगाए ग जो विकास के कारे बनारस में के गए हैं उसके कट आउट्स भी वहाँ पर लगाए गए हैं जो ये बताता है कि प्रधान मंत्री का सिर्फ चहरा उनकी लोग प्रितन ही विकास के कारे भी बनारस में हुए हैं और पुरानी बनारस और अपकी बनारस में काफी चीज़े बद कि आपके विश्वनाद कि मंदल डंबरुदल से आज मान्य प्रदान मंत्री मोदी ली का रोडसों है जिसमें का 101 डंबरुदल उनका स्वागत कर रहा है हमारी काशी के सांसद प्रदान मंत्री जी काशी नहीं वलकि पुरे देश को सजाने शबारने में लगे हुए विकास की एक गंगा बहाया है उन्होंने और हमारी काशी आज हुजूम उमट बड़ा है और हर हर महादेव के उद्गोश से हम कासी बासी प्रदान मंत्री जी का श्वागत अविनंदन कर रहे हैं या हम सबी के लिए दोरव अलवूत हो रही है कि हमारी कासी के सांसद देश के प्रदान मंत्री है और देश को अंतराश्रिया इस तरफ़ इस ओर ले जा रहे हैं कि हमारा मान और शम्मान बड़ा है खाएं जरा हमें ताकि इन दस्वीरों के जर्गे हम समझ सकें कि आखर किस तरीके की रौनक है और जरा कुछ लोगों से बात करिए युवाओं से पूछिए कि आखर जिस तरीके से जब मोदी काश्ची आते हैं तो किस तरीके का अनुपाब फिलिंग उनको होती है अनुप के पास हम चलेंगे लेकिन आस्ता कौशिक भी हमारे साथ है आस्ता सबसे बड़ी बात किये कि आज काशी की सड़को पर ये जो सेलाब है ये कही ने कही ये बात साबित भी कर रहा है कि प्रधानमंत्री के साथ कितना बड़ा जन समर्थन काशी में उनके साथ मोजूद है अनुपम सवाल में आपका नहीं सुन पाई लेकिन आप प्रधानमंत्री मोदी और जन समर्थन से समंधित कुछ पूझ रहे थे तो आईए ये बीजेपी कारे करता कुछ हमारे साथे बहुत देर से हर हर मादेव का उत्गोश यहां पर हो रहा है और आप लोगों ने अभी से मान लिया है कि प्रधानमंत्री ना सिर्फ जीत रहे हैं बलके 10 लाख वोटों से जीत रहे हैं ऐसा क्यों? बिल्कुल ऐसा है इसलिए है मैं हम तो पहले सबसे पहले ये कहना जाएंगे कि मोदी जी जिसको हम मत देते हैं उसके नाम में पूरे हिंदुस्तान में मत मांगा जाता है यह हमारा शोभाग यह हमारा श्वांचत देश का प्रधानमंत्री बनता है और तीसरी बार हम चाहते हैं एक हम से कम 10 लाख बोटों के अंतर से उनको भारी से भारी मतों से विजयी बराकर काशी विश्वात के धाम में हम लोग उन्हें अस्ताक्षर करता है थोड़ी देर में पहुँच जाएंगे प्रधानमंत्री मोदी कल नॉमिनेशन भी फाइल कर देंगे तीसरी बार मैधान में आप उम्मीदे और बढ़ गई हैं आपकी उम्मीद तो थी है और रहेगी हमेशा है हमने मोदी को दिल दिया हम लोगों ने हम लोगों बोलाए नहीं हम लोगों खुद आए हैं भी बने रहे हैं क्योंकि जो गजबता उत्सान अज़र आ रहा है नहीं हम लोगों लोगों खुद आए हैं लोगों लोगों खुद